नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पार्ट टू मार्कशीट को लेकर के दो हज़ार उन्नीस से बाईस सेशन के और पार्ट थ्री रिजल्ट को लेकर के। हालांकि जो पिछली जो वीडियो हमने बनाई है वो एज रिस्ट्रिक्टेड हो चुकी है, ना तो उस पर एड्स रन करने वाले ना ही उसकी रीच आगे बढ़ने वाली है, यानी कि एक घंटे के भीतर भीतर उसकी रीच डाउन हो जाएगी। और उसमें एक ऐसा सेंसिटिव कंटेंट दिखाया गया जिसकी वजह से एज रिस्ट्रिक्टेड हो चुकी है वो वीडियो। हालांकि इस वीडियो में हम जो है प्रॉपर जानकारी देने वाले हैं आप लोगों के मार्कशीट के ऊपर, पार्ट टू के मार्कशीट के ऊपर। बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि आप बताइए कि पार्ट टू का जो मार्कशीट है वो कब तक के जो प्रिंट होके कॉलेज में चला जाएगा, हम लोगों को कब तक के दिया जाएगा। साथ ही साथ कह रहे हैं बहुत सारे छात्र कि आप जो है पार्ट थ्री का रिजल्ट जल्दी से जल्दी जारी करवाने की कोशिश करिए। हालांकि मैंने आपको कल ही रिपोर्ट दिया है कि देखो अभी तक ये पार्ट थ्री का कॉपी चेकिंग शुरू भी नहीं हुआ है, तो मार्च के अंतिम हफ्ते तक रिजल्ट आने की कोई संभावना नहीं है, क्योंकि एक से डेढ़ महीने के भीतर कॉपी पूरी चेक नहीं हो सकती है। तो आपका रिजल्ट जो है प्रस्तावित है पंद्रह अप्रैल तक। आप लोग पंद्रह अप्रैल तक जो है अपनी प्रतीक्षा करिए। और साथ में जो बीएड के लिए पूछ रहे हैं कि बीएड एंट्रेंस टेस्ट का जो है फॉर्म अप्लाई होने वाला है, तो उसकी तिथि बढ़ सकती है। आप लोग जो है खासा नज़र रखिए हमारे चैनल के ऊपर, जो भी अपडेट्स आए उसके लिए जो हमारे चैनल पे जो है बने रहिएगा। अगर अभी तक के चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के बीच तक वीडियो को। आज के इस वीडियो में कुछ मोटिवेशन से जो है हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला कि टुडेज मोटिवेशन यही है कि हो रहा है तो करो वरना रहने दो। इसके बाद अब हम बात करते हैं मनचाहा प्यार, प्रेम विवाह, क्रश रिप्लाई नहीं दे रही है, रिश्तेदार का वशीकरण, प्रॉपर्टी विवाद, गृह कलेश, समाज में इज्जत नहीं मिल रहा, शादी की चिंता, लक्ष्मी का अभाव या फिर एक्स से लेना हो कोई इंतकाम, सभी समस्याओं का एक ही है समाधान। सभी अपने नज़दीकी साइबर कैफे पर जाकर के U P S C C S E दो हज़ार तेईस परीक्षा का फॉर्म तुरंत भरे और अंतिम तिथि इक्कीस फरवरी दो हज़ार तेईस तक। तो ये एक मोटिवेशन आप लोगों के लिए है, जो भी यूपीएससी एस्पिरेंट हैं तो वो लोग फॉर्म भर सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं आज की इस रिपोर्ट पे। रोल नंबर में गलती से जो है पाँच सौ छात्रों का जो है अंक पत्र अटका, यानी कि रोल नंबर में जो है बहुत सारे छात्र छात्राओं का गड़बड़ी जो है पाया गया, जिसकी वजह से मार्कशीट प्रिंट करने में जो दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है यूनिवर्सिटी को। और इसको लेकर के जो ये रिपोर्ट निकल करके आई है कि रोल नंबर की गलती से जो है बी आर ए बिहार बीबी के करीब पाँच सौ विद्यार्थियों की जो स्नातक पार्ट टू की मार्कशीट अटक गई है। ये विद्यार्थी सत्र दो हज़ार उन्नीस से बाईस के हैं। पार्ट टू के परीक्षा में जो है इन विद्यार्थियों का रोल नंबर गलत था, वही कई विद्यार्थियों का जो है इंटरनल नंबर नहीं जुड़ जुड़ने के कारण भी जो है मार्कशीट नहीं बन पाई है। ऐसे विद्यार्थी लगातार बीवी का में जो है बीवी के परीक्षा विभाग में जो है चक्कर लगा रहे हैं। दो महीने पहले रिजल्ट जारी किया गया था, इसके बावजूद कई कॉलेज ने कॉलेज के पास जो विद्यार्थियों की मार्कशीट नहीं पहुंची है। और आर डी एस कॉलेज के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर राजीव कुमार ने जो बताया कि पार्ट टू की मार्कशीट नहीं आई है और इनके जो इंटरनेट वाली मार्कशीट थी उसी के ऊपर जो पार्ट थ्री का फॉर्म भरवाया गया था। आर बी बी एम के कुछ छात्राओं ने जो बताया कि उनकी भी जो मार्कशीट वगैरह जो अटक गई है, रोल नंबर की गलती से जो छात्राओं के जो मार्कशीट नहीं मिली है। वही प्रति कुलपति प्रोफेसर रविंद्र कुमार ने बताया है कि जो गड़बड़ियां हैं उन्हें परीक्षा विभाग सुधार कर रहा है, छात्रों की मार्कशीट तैयार हो रही है। यानी कि आपकी मार्कशीट जो है वो तैयार की जा रही है, प्रिंट होकर के जल्दी आपके नज़दीकी कॉलेज में मिलना शुरू हो जाएगा। तो आप लोग अपना अपना जो है मार्कशीट पार्ट टू का कुछ दिन बाद जाकर के रिसीव कर सकते हैं। हालांकि अभी आपका प्रवेश कॉलेज में वर्जित है, कारण ये है कि इंटरमीडिएट की परीक्षा चल रही है, इसके बाद मैट्रिक की परीक्षा चलेगी और उसके बाद जो है खबरें आनी शुरू होंगी कि पार्ट थ्री का रिजल्ट फाइनली कब जारी किया जाएगा। हालांकि बीएड के लिए बहुत सारी छात्राएं और छात्र इंटरेस्टेड है, जिसके लिए पिछली वीडियो में मैंने कुछ चीज़ें बताई है। एक स्पेशल वीडियो मैं बना करके पूरी जानकारी बीएड के ऊपर जो है देने वाला हूं, तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिए। आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करिए। तब तक के लिए मैं चलता हूँ, धन्यवाद।